क्योंकि ये सिट्रॉन कंपनी ना मतलब लोग ज़्यादा लेते नहीं है। लोग ज़्यादा लेते इसलिए नहीं क्योंकि लोगों को एक्चुअली पता ही नहीं है कि ये भी कार एग्जिस्ट करती है और इसमें भी इतने सारे functions already
तो guys welcome to my another video. तो आज की वीडियो में मैं एक और कार का रिव्यू करने वाला हूँ जो कि काफ़ी अंडररेटेड गाड़ी है और लोगों ने बहुत ही कम देखा है इस कार को, जिसका नाम है सिट्रॉन एयर क्रॉस। तो ये एक सेवन सीटर कार है जो कि इन्होंने अर्टिगा के मुकाबले में निकाली थी। तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहना।
फ्रंट से कुछ ऐसा सा लुक आता है कार का। ग्लॉस फिनिश आप काफ़ी जगह देख पाएंगे इस कार के अंदर। यहाँ पे आप ग्रिल में भी, फ्रंट में भी थोड़ा बहुत ग्लॉस फिनिश काफ़ी अच्छे वाला यूज़ कर रखा है। एलईडी प्रोजेक्टर इसमें सब कुछ इनबिल्ट ही आता है और डीआरएल्स वगैरह सब कुछ इसमें कंपनी फिटेड ही है क्योंकि ये टॉप एंड वेरिएंट है। और अगर बात करें इसके अलॉय व्हील्स की तो डायमंड कट अलॉय व्हील्स हैं इसमें जो कि 17 इंचेस के आपको इसमें मिल जाएंगे। साइड मिरर्स की बात करें जिसे हम ओ आर वी एम्स कहते हैं, ये हमको वाइट कलर में ही मिलेंगे और साथ में यहाँ पे बैजिंग दी हुई है और मैट फिनिश थोड़ा बहुत यूज़ कर रखा है। और इसमें जो डोर हैंडल्स है आपको काफ़ी पुरानी वाली लुक देंगे कार्स की, जैसे पहले साइड की बात करें तो एयर क्रॉस इसमें आपको कार की बैजिंग, यहाँ पे कार का मॉडल दिख जाएगा, सिट्रोन जो कि कंपनी का नाम है।
की बैक पकड़ते थे।
और ग्लॉस फिनिश आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा इस कार में, लाइट्स के ऊपर भी देख सकते हैं और जो इसकी छत है वो भी ग्लॉस फिनिश के साथ ही है। तो काफ़ी ही बढ़िया लग रही है क्योंकि लाइट पड़ रही है उस पर, तो लाइट पे तो ग्लॉस अच्छा ही लगता है।
हम कार के
ओवरऑल लुक की बात करें तो ओवरऑल लुक इसका काफ़ी अच्छा और काफ़ी यूनिक सा लगता है। और आप देख सकते हैं जैसे कि सेवन सीटर कार है ये, तो इन्होंने कंपैरिजन में तो अर्टिगा होगी, अल्काजार होगी, इन्हीं कंपैरिजन में निकाला है। मेन तो अर्टिगा होगी क्योंकि अल्काजार तो काफ़ी ज़्यादा प्राइस रेंज आउट हो गया।
फ्रंट विंडो में कुछ ऐसा सा आपको सब कुछ मिलेगा, जो नॉर्मल कंट्रोल्स होते हैं वो तो है ही है, साथ में वाइट लेदर भी मिल जाएगा आपको, सॉफ्ट लेदर। अब इस कार के अंदर बैठ के देखते हैं कि कार है कैसी।
इस अंदर कार कुछ ऐसी लगती है। तो यहाँ पे आप लेदराइज स्टीयरिंग व्हील इसका देख ही सकते हैं कि कितना ही स्मूथ लग रहा है और ये मैट में है थोड़ा सा, तो मतलब पकड़ने में काफ़ी अच्छा सा फील हो रहा है आपको, होगा मतलब जो भी कार में बैठेगा उसको अच्छा फील होगा। और यहाँ पे आपको स्टीयरिंग पे, स्टीयरिंग पे ही कंट्रोल दिए हुए हैं और यहाँ पे एयर बैग है और सिक्स एयर बैग्स इसमें ऑलरेडी आते हैं। और यहाँ पे आपको एसी वेंट्स भी, तो यहाँ पे आपको एसी वेंट्स भी ग्लॉस फिनिश के साथ मिल जाते हैं जिसमें क्रोम का ट्रीटमेंट भी यूज़ कर रखा है। और यहाँ पे आप थोड़ा सा अलग सा इसका प्लास्टिक देखेंगे, मतलब थोड़ा डिज़ाइन ही डिज़ाइन इन्होंने लगाया हुआ है इस पे। जो एसी वेंट्स देख रहे हैं ये आपको मर्सिडीज जैसे थोड़े से लगेंगे क्योंकि दूर से जैसे कि आप देखेंगे तो मर्सिडीज वाला लुक आएगा इसका। और यहाँ पे ये दो एसी वेंट्स है, दूर से चार लगते हैं लेकिन ये दो एसी वेंट्स है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐसे। तो एक इधर है, एक इधर है। और यहाँ पे एसी के कंट्रोल्स दिए हुए हैं इन्होंने, ऑटोमेटिक एसी कंट्रोल्स है। और वायरलेस चार्जर मेरे ख्याल से नहीं, वायरलेस चार्जर नहीं है इसमें, दो कप होल्डर और यहाँ पे दो स्पेस दी हुई है इन्होंने। और यहाँ पे सिक्स गियर्स दिए हुए हैं इसके अंदर और मैनुअली हैंड ब्रेक है इसमें, एडजस्टेबल इसका आर्मरेस्ट है। और आर्मरेस्ट में स्पेस देखते हैं, स्पेस भी अच्छी आर्मरेस्ट में। और सीट कवर काफ़ी अच्छे यूज़ कर रखे हैं इसमें। वाइट कलर नहीं है ये, ऑफ़ वाइट कलर कह सकते हैं इसको। और जो कि मतलब अगर कुछ गिरेगा भी तो गीले कपड़े से साफ़ हो जाएँगे, इसमें कोई दाग नहीं रहेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि थोड़ी बहुत स्पेस दी हुई है। ये डैशबोर्ड की स्पेस है इसकी। और विंडो के कंट्रोल है जहाँ पे, वहाँ पे थोड़ा सा लेदर यूज़ कर रखा है इन्होंने। थोड़ा सा तो नहीं मतलब जो भी कंट्रोल है। और यहाँ पे ग्लॉस फिनिश दिया हुआ है। अब मैं आपको एक बारी कार ऑन करके दिखाता हूँ। स्टार्ट कर दिया है कार और ऐसा कुछ इसमें आ, मतलब डिजिटल ऑडोमीटर दिया हुआ है इसमें ऑलरेडी। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लियर आएगा थोड़ा। और वही जो डिजिटल ऑडोमीटर है इनका, ये सिट्रॉन की बाकी कार्स में भी सेम ही आता है।
ये बड़ी स्क्रीन
दी हुई है इन्होंने, सारी टच है, रेडियो वगैरह। अगर हम स्पीकर सुने इसके तो ऐसी कुछ स्पीकर में आवाज़ आती है इसकी। और यहाँ पे आप सारा कुछ टच है, फ़ोन, ब्लूटूथ वगैरह, एंड्रॉयड, एप्पल कारप्ले, नेविगेशन भी है इसमें। तो बाकी सारी चीज़ें हैं इसमें, तो आपको कुछ बाहर से लगवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल ऑलरेडी है इसमें। और अगर मैं बात करूँ इसके फ्रंट में लुक की, तो मेरे को काफ़ी अच्छी लग रही है कार। आप भी देख सकते हैं कि प्रीमियमनेस तो थोड़ी बहुत फील हो ही रही है इसमें। बाकी क्योंकि ये सिट्रॉन कंपनी ना मतलब लोग ज़्यादा लेते नहीं है। लोग ज़्यादा लेते इसलिए नहीं क्योंकि लोगों को एक्चुअली पता ही नहीं है कि ये भी कार एग्जिस्ट करती है और इसमें भी इतने सारे फ़ंक्शंस ऑलरेडी दिए हुए हैं। इसमें कुछ एक्स्ट्रा फ़ंक्शंस नहीं दिए हुए, जो फ़ंक्शंस दिए हुए हैं वो जो रेगुलर यूज़ के लिए होते हैं लोगों में। कार में रेगुलर यूज़ के लिए फ़ंक्शन चाहिए होते हैं, इसमें वही प्रोवाइड किए गए हैं। कोई ऐसे फालतू आ, मतलब जैसे कॉस्ट कटिंग कर देते हैं ना, कॉस्ट कटिंग तो नहीं, मतलब जिनकी कॉस्ट अलग से करवा देते हैं कि जिसका कोई मतलब भी नहीं होता उस फ़ंक्शन की भी कॉस्ट रखनी, तो ऐसा कुछ नहीं है इसमें। काफ़ी अच्छी और प्यारी कार है। अंदर से आप खुद ही देख सकते हैं कि वीडियो में तो आपको अच्छी लग रही है, अगर मैं रियल में देखूँ तो रियल में भी काफ़ी अच्छी है कार ऑलरेडी।
कार के बैक विंडो की बात करें तो इसमें भी आपको वाइट लेदर यूज़ मिला होगा और साथ में नॉर्मल विंडो के कंट्रोल।
मैं इसकी बीच वाली रो में बैठ चुका हूँ, तो ऐसा कुछ आपको लेग स्पेस मिलेगा इसमें। तो लेग स्पेस भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है आपको। और पीछे एसी कंट्रोल्स भी आपको यहाँ पे दिए गए हैं, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। और पीछे अच्छा दो एसी कंट्रोल्स यहाँ पे हैं और चार एसी कंट्रोल्स यहाँ पे भी दिए हुए हैं, क्योंकि पीछे वाले भी जो सीट है इसमें वहाँ पे भी एसी लग जाए तो ये भी काफ़ी सही है। यहाँ पे हेलोजन दिया हुआ है, ये एसी के कंट्रोल्स हैं और ये स्पीकर दिया हुआ है यहाँ पे भी। और <clears throat> यहाँ पे आपको विंडोज़ के कंट्रोल ऑलरेडी बाहर ही दिए हुए हैं, क्योंकि जो पुराना जो इसका पहले मॉडल आते थे उसमें यहाँ पे दिए होते थे, यहाँ पे ये आर्मरेस्ट नहीं था। आर्मरेस्ट था मतलब काफ़ी आगे जाके था, और यहाँ पे इन्होंने कंट्रोल दिए होते इसके साइड विंडोज़ के। तो यहाँ पे तीन बंदे बड़े आराम से बैठ सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। और ऐसा कुछ लुक आ जाता है। और यहाँ पे भी इन्होंने अच्छी बात है, इन्होंने यहाँ पे भी लेदर ये मतलब लेदराइज्ड जो विंडोज़ के कंट्रोल यहाँ दिए हुए हैं, यहाँ पे भी ग्लॉस फिनिश दिया हुआ है। तो ऐसा कुछ लुक आ जाता है बैक से फ्रंट का।
तो आप मेरे को तो अभी भी वैसे ही लगते रहते हैं कि जो मर्सिडीज़ में आते हैं ना एसी वेंट्स वैसे ही लगते रहते हैं। बाकी आपको जैसे लगते हैं वो कमेंट में बता देना। और कार काफ़ी अच्छी है अंदर से। इसी को स्पेस आ जाती है पीछे लास्ट वाली सीट में। तो लास्ट वाली सीट में भी काफ़ी अच्छी स्पेस मिल जाती है क्योंकि अगर तीन बंदे यहाँ पे बैठे हैं, दो बंदे आगे बैठे हैं तो दो बंदे बड़े आराम से बैठ सकते हैं यहाँ पे शॉर्ट अगर कहीं दूर नहीं जाना। और बच्चों के लिए तो काफ़ी अच्छी सीट है ये। और पीछे एसी वेंट्स वो वाले आ ही रहे हैं। और साइड में कप होल्डर्स भी इन्होंने दिए हुए हैं। दोनों साइड कप होल्डर्स हैं। और इस सीट की एक और खासियत है कि ये जो दोनों सीट है की एक खासियत है कि ये दोनों सीट रिमूवेबल सीट्स हैं। हम इन दोनों सीट्स को बाहर रख सकते हैं अगर हमने कहीं लॉन्ग रूट पे जाना है और सामान काफ़ी है और पाँच बंदों नहीं जाना तो इन दोनों सीट्स को हम बाहर निकाल के रख सकते हैं। तो डिक्की में काफ़ी अच्छी स्पेस मिल जाएगी आपको। तो ऐसी एलईडी लाइट्स आपको यहाँ पे मिल जाएँगी और आप देख सकते हैं एलईडी प्रोजेक्टर हैं इसमें, जो पहले आती थी उसमें हेलोजन दिए गए थे, लेकिन इसमें तो एलईडी दे रखी है, दोनों साइड दे रखी है, यहाँ पे यहाँ पे, अंदर, और वहीं एडजस्ट हो जाती हैं। नीचे फॉग लैम्प्स भी दिए हुए उन्होंने, हेलोजन्स है फॉग लैम्प्स तो। और बाकी ओवरऑल कार कुछ ऐसी है, कुछ ऐसी ऐसी सी लगती हैं। यहाँ पे आपको नॉर्मल हेलोजन्स मिल जाती हैं पीछे, और ऊपर ग्लॉस फिनिश जो मैंने आपको पहले बताया था दिया हुआ है। ग्लॉस फिनिश इन्होंने काफ़ी जगह दिया हुआ है, छत पे भी दिया हुआ है, यहाँ पे भी है, और ये शार्क फिन एंटीना जो बोलते हैं इस पर भी है।
मैंने आपको अंदर बाहर से दिखा दिया है। अगर किसी ने भी नई कार लेनी है तो इस पे जा सकता है, क्योंकि ये बहुत ही बढ़िया प्राइस रेंज में आई है। क्योंकि ये है सेवन सीटर एयरक्रॉस मॉडल जो कि आपको ऑन रोड साढ़े बारह लाख रुपए का पड़ जाएगा। तो भाई ये बड़ी सही डील आपको मिल जाएगी अगर आपने कार देखनी है।
होपफुली आपने वीडियो एंड तक देखी होगी, और जिस जिसको भी ये कार लेनी है तो वो बड़े आराम से ले सकता है, क्योंकि बाहर से भी अच्छी है, अंदर से भी अच्छी है। आपने वीडियो में देखा ही है सारा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और कमेंट करके बता देना कि कौन सी और कार की कार का रिव्यू चाहिए आपको। और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ऐसी वीडियोस और आती रहेंगी।